हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दर्शना, Darshna's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिल्कुल वैसा ही manchurian जैसा लारी पर मिलता है। सुपर सॉफ्ट और टेस्टी गोभी का manchurian. साथ में बताऊंगी एक सीक्रेट जो कभी कोई नहीं बताता। तो इसके लिए मैंने एक बड़ी सी 500 ग्राम जितनी गोभी लेकर इसे हैंडी चॉपर से छोटी-छोटी कट कर ली है। इसे बहुत ही आसान और परफेक्ट चॉप कर सकते हो।
अब हम एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लेकर उसमें कट की हुई पत्ता गोभी को ऐड कर लेंगे। उसमें एक बड़ी सी प्याज को छोटी-छोटी चॉप कर कर ऐड करेंगे। नेक्स्ट उसमें दो चम्मच मिर्च और अदरक की पेस्ट ऐड करेंगे। एक चम्मच चॉप लहसुन को ऐड करके बाकी का लहसुन ग्रेवी के लिए छोड़ देंगे। एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच tomato ketchup, half tablespoon black pepper powder, taste to salt add करके उसमें चार चम्मच मैदा और तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और सारे इंग्रेडिएंट्स को हाथों से मिक्स करेंगे। जैसे जैसे ज़रूर लगेंगी हम चार चम्मच मैदा और तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और इसका गोला बन सके ऐसा डो जैसा रेडी करेंगे, बिल्कुल ऐसा ही। तेल हमारा गर्म हो चुका है। गोभी का जो डो बनाया है उससे आप बॉल्स बनाकर फ्राई कर सकते हो, पर मैं यहाँ डायरेक्ट तेल में ही डालकर फ्राई करती हूँ, जिसे गोले में से जो पानी छूटता है वो डो को ढीला ना कर सके। हाथों पर थोड़ा तेल लगाकर गोला बनाकर सीधा इस तरह से तेल में ऐड करेंगे। गैस की आंच मीडियम रखेंगे और इसे ऊपर से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते रहेंगे। नीचे थोड़ा होते ही इसे पलटेंगे और एक बार ऊपर आ जाए उसके बाद बार-बार पलटते रहेंगे, जिससे सभी साइड से अच्छा सा कलर आ जाए। बाहर मिलने वाला manchurian सिर्फ गोभी से बनता है और वही टेस्ट का मज़ा लाने के लिए हम आज पत्ता गोभी के manchurian बना रहे हैं। अगर आप मिक्स वेज के manchurian बनाना चाहते हो तो इस चैनल पर उसकी रेसिपी मैंने पहले भी अपलोड की हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, वहाँ से आप देख सकते हो। manchurian फ्राई होकर रेडी है, निकाल देंगे और इसी तरह से सारे manchurian फ्राई करके रेडी कर लेंगे। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, परफेक्ट manchurian बनकर तैयार है। चलिए अब इसकी ग्रेवी बनाते हैं। तो इसके लिए सेम बाहर जैसी आयन की कढ़ाई लेकर उसमें पाँच बड़े चम्मच तेल को इस तरह सभी साइड से घुमाकर डालेंगे। तेल गरम होते ही एक छोटी सी कट की हुई प्याज और हरे प्याज के सफ़ेद पार्ट को कट करके ऐड करेंगे। फुल गैस पर कच्ची पकी इसे पका के मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच छोटी-छोटी कट की हुई लहसुन, एक से डेढ़ चम्मच अदरक मिर्च की पेस्ट जो आप स्किप भी कर सकते हो, और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक छोटा शिमला मिर्च को कट करके ऐड करेंगे। नेक्स्ट एक बाउल छोटी कट की हुई पत्ता गोभी ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर सभी सब्जियाँ छोटी-छोटी कट करनी है और हाफ कुक करनी है। अब इसमें ऐड करेंगे यही सीक्रेट जो कोई नहीं बताता और आप जब बनाते हो तब बाहर जैसा कलर भी नहीं आता। तो मैं बताती हूँ। यहाँ पर तीन चम्मच केचप लेकर उसमें थोड़ा सा रेड फूड कलर को मिक्स किया है और इसे अच्छे से मिलाकर सब्जी में ऐड करेंगे। ये लीजिए, एक सीक्रेट से आपके manchurian का कलर भी बाहर जैसा आ गया। अब इसमें दो चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस ऐड करके इसे भी मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक इसे पकने देंगे। नेक्स्ट इसमें एक चम्मच विनेगर ऐड करके फिर से मिक्स कर लेंगे। manchurian सॉफ्ट रहे और थोड़ा सा गाढ़ा बनाने के लिए एक कटोरी में एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लेके तीन चम्मच जितना पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे और ग्रेवी में ऐड करेंगे और तुरंत इसे हिलाएंगे। एक कप पानी या आपको ग्रेवी चाहिए उतना पानी लेके पानी गर्म होते ही टेस्ट अकॉर्डिंग पानी के हिसाब का नमक डालेंगे। manchurian के बॉल्स को ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। लग रहा है बहुत ही मस्त बाहर जैसा कलर, सुपर सॉफ्ट और टेस्ट तो अच्छा है ही। तो पत्ता गोभी का manchurian बनकर तैयार है। ऊपर से हरे प्याज के हरे पार्ट को छोटी-छोटी कट करके ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे। बहुत ही आसान कम इंग्रेडिएंट्स में ये टेस्टी manchurian ट्राई ज़रूर करें। साथ में कमेंट करके बताएं कि आपकी प्रॉब्लम और नेक्स्ट रेसिपी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से करें। Like share subscribe Darshna's kitchen. Bye bye, see you soon.